Back my channel. आज की इस वीडियो में हम एक छोटी सी स्टोरी है उसकी इंग्लिश को अच्छे से रीड करेंगे और फिर साथ ही साथ में उसकी हिंदी भी समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। O N E one D A Y day, one day A L I O N lion W A S was S L double E P I N G sleeping I N in F R O N T front O F of in front of its I T S H C A V E cave. तो चलिए इसको पूरा अच्छे से पढ़ते हैं आप। One day a lion was sleeping in front of its cave. अब इसकी हिंदी को जान लेते हैं। वन डे मीन्स होता है एक दिन, एक लॉयन, एक लॉयन मीन्स शेर, एक दिन एक शेर। वॉज का यूज़ हम था, थे, थी के लिए करते हैं क्योंकि ये पास्ट टेंस में यूज़ होता है। स्लीपिंग, स्लीपिंग का मतलब होता है सो रहा। अगर ये स्लीप होता, स्लीप मीन्स सोना होता है तो या, लेकिन क्या है कि ये स्लीपिंग है, इसमें I N G लगा है तो ये सो रहा हो गया। जब I N G लग जाता है तो वो रहा, रही, रहे ऐसे जो है वर्ड्स जो है उनकी हिंदी निकलती है। तो ये कौन सा टेंस होता है जिसमें I N G लगता है? ये कॉन्टीन्यूस टेंस होता है। इन फ्रंट ऑफ के सामने, इट्स केव, इसका यूज़ हम यहाँ लॉयन के लिए कर रहे हैं। केव मीन्स होती है गुफा। एक दिन एक शेर अपनी गुफा के सामने सो रहा था। A T at T H A T that T I M E time A L I double T L E little M O U S E mouse P L A Y I N G playing N E A R near B Y by near by. यहाँ फुल स्टॉप है, यहाँ पर लगाना भूल गई हूँ मैं। At that time a little mouse playing near by. उसी टाइम, uh, ठीक है, उसी वक्त एक छोटा सा mouse, little mouse, little means छोटा, माउस चूहा, प्लेइंग, प्लेइंग मीन्स खेल रहा था। क्या खेल रहा, कहाँ पर? नियर बाय, उसके पास खेल रहा था। बाय चांस, इत्तेफाक से, by chance, B Y by C H A N C chance. Ran away, ran R A N ran O V E R over the lion's body. By chance क्या हुआ कि ये जो माउस होता है वो शेर की बॉडी पर दौड़ पड़ता है, ठीक है। रेन मीन्स, रन मीन्स दौड़ना होता है और रेन रन की सेकेंड फॉर्म होती है, तो दौड़ा, यहाँ पर रेन का मीनिंग होगा दौड़ा। ओवर किसके ऊपर, ओवर का यूज़ हम ऊपर, अबो मीन्स भी ऊपर होता है, ओवर मीन्स भी ऊपर होता है। द लॉयंस, लॉयंस एस यहाँ पर एपोस्ट्रॉफ है, तो यहाँ जब एस एपोस्ट्रॉफ होता है तो का के की के लिए यूज़ किया जाता है। लॉयंस बॉडी, बाय चांस जो वो माउस था वो लॉयन की बॉडी पर दौड़ा।
Lion woke up, lion L I N lion, W O K E woke, V I W I T H with, V E R Y very, A N G R Y angry, and A N D and S T A R T start. Lion woke with very angry and start S E A R C H I N G searching, F O R four, W H O who, D I S T U R B E D disturb. अब देख लीजिए बड़े-बड़े जो लेटर्स होते हैं, बड़े-बड़े जो वर्ड्स होते हैं, उनके लेटर्स को हम जोड़कर पढ़ेंगे। S E A R sir, C H I N G searching, C H मिलकर च की आवाज़ निकलती है, ठीक है, सर्चिंग हो गया। D I S dis, T U R disturb, B E D disturbed, ठीक है, the sleep. Lion woke with very angry, lion जो था, शेर जो था, वो बहुत गुस्से में जाग गया। एंड, एंड का मीनिंग होता है, एंग्री मीन्स होता है गुस्से में, गुस्सा, ठीक है, और एंड मीन्स होता है और, स्टार्ट, स्टार्ट मीन्स शुरू, सर्चिंग, सर्च खोज करना, ठीक है, खोज कर रहा था वो। फॉर हु, फॉर का यूज़ हम का के की के लिए करते हैं। हु मीन्स कौन, disturb the sleep, disturb, disturb करना, ठीक है, द कि कौन है, और वो खोज भी लग गया लॉयन कि कौन था जो कि जिसने उसकी नींद को डिस्टर्ब किया। इसकी हिंदी ये होगी। H E he, F O U N D found, found means खोजना। द लिटिल, लिटिल मीन्स छोटा, L I double T L E little, M O U S E mouse, nearby and said, he found the little mouse nearby and said, उसने पाया कि एक छोटा सा चूहा उसके बिल्कुल पास है, बिल्कुल करीब है। एंड सेड, और उसने कहा, एंड और सेड कहा, how dare you tease me, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे इस तरह से चिढ़ाने की या परेशान करने की, ठीक है। H O W how, D A R E dare, Y O U, you का यूज़ हम आप तुम के लिए करते हैं, ठीक है। T E A S E tease, M E me, tease me का मीन्स होता है चिढ़ाना या परेशान करना एक तरह से। How dare you tease me, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम मुझे चिढ़ाओ या तुम मुझे परेशान करो। I will, W I double L will, will, will shall का यूज़ हम फ्यूचर टेंस के लिए करते हैं, ठीक है। Kill you, K I double L kill, kill means मारना, वाई ओ यू तुम्हें। I will kill you, I का मीन्स होता है मैं, okay. I will kill you, मैं तुम्हें मार दूंगा।
T H E the M O U S E mouse C U T cut T H E the N E T net I N in T O two into P I E C E S pieces W I T H with I T S its T W S teeth T E E T H teeth and S E T set the lion free F R E E free. The mouse cut the net into pieces with its teeth and set the lion free. The mouse mouse ने, चूहे ने नेट को कट कर दिया। कट मीन्स काटना, नेट मीन्स जाल, जाल को काट दिया। इनटू पीसेस, इनटू किसमें, इनटू का मतलब इनटू में, किस किसमें काटा उसने, पीसेस में, टुकड़ों में। विद इट्स टीथ, किसके साथ, किससे काटा उसने, विद का यूज हम से के लिए कर रहे हैं यहाँ पर। इट्स टीथ, अपने दांतों से। इट्स का यूज हम यहाँ माउस के लिए कर रहे हैं। इट्स टीथ, टीथ मीन्स दांत। एंड और सेट द लॉयन फ्री, और लॉयन को, शेर को फ्री कर दिया, आज़ाद कर दिया। The lion said, T H E the L I O N lion S A I D said, lion ने कहा, शेर ने कहा, सेड मीन्स कहा, ठीक है। T E A R dear, L I double T L E little, F R I N D friend, छोटे से प्यारे छोटे से फ्रेंड, ओके। डियर मीन्स प्यारा, लिटिल मीन्स छोटा सा, फ्रेंड मीन्स दोस्त, प्यारे छोटे से दोस्त। Thank you very much. T H A N K thank, Y O U V E R Y very, M U C H much, thank you very much. उसने उसका थैंक यू किया, धन्यवाद किया। You have saved my life, Y O U H A V E have, S A V E D saved, M Y my, L I F E life, तुमने मेरी ज़िंदगी बचा ली, ठीक है। You have saved, saved, save means बचाना होता है, और सेव्ड ये सेकेंड फॉर्म है सेव की, तुमने मेरी ज़िंदगी बचाई, तो यहाँ पर ऐसे हो जाएगा। माई मीन्स मेरी होती है, लाइफ मीन्स ज़िंदगी, लाइफ, ओके, या जीवन हिंदी में कह सकते हैं। Okay students, thanks for watching this video. अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आने वाली ऐसे ही यूज़फुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.